कि अलो गाइज रागताब को मेरे यूटीब प्यानल ड्रोविस प्रेम में आज की पूरी रियल टाइम ही होगी आज मैं स्किन टैक्श्र ड्रोव करके दिखाऊंगा और मैं गुरु नानक देव जी का स्केट्रों कर रहा हूं फ्रेंस ये रियल टाइम है तो इसके मैं इसको पार्ट्स में डिवाइड कर दूँ क्योंकि वीडियो पहले काफी बढ़ी हो चुकि मैंने अप्ट कितना रहो किया है और इसके वीडियो पेपर कर लिया है तो इसके एसक्षिन में जुरूरू बताना कि आपको एक ऐसा लगा और आपको एक अच्छा लगा और आप इसकी वीडियो चाहते हैं तो बता दी क्मेंट सेक्षिन में बता दीजिएगा मैं आशा और बनाऊंगा तो इसके वीडियो पी रिकोड कर लूँगा तो चलिए आज का वीडियो शुरु करते हैं तो नस्याँ परेस में से प्रेंस में से स्टार्ट कर रहा हूं और प्रेंस में सबसे पहले सब्सक्राइब कर सकते हैं कि अच्छा दर्वा बेना निक्दान जा दर्वा बेना निक्दान मैं सोबा सुणके आया युच्छा दर्वा बेना निक्दान सतनाम सतनाम जी वाह गुर वाह गुर जी पूची अपार बेंत सुवामी कौन तेने गुर तेरे उच्छा दर्वा बेना निक्दान पूच्छा कर बाप बेना निक्दान सतनाम सतनाम जी वाह गुर वाह गुर जी इस फ्रेंट्स मेंने एच्वी पैंसिल कल यूज करकर पूरे ृट्स में शेड़ कर लिया है तो फ्रंस अब हम इसे ब्लैन करेंगे चाहे हैँद आधू रहरा है आट हम ब्रश करने ब्लेंड कर रहा हूं भी ज्टारें ब्लेंड करने के बात फिर से एक रूपन्सल को यूज करके शेड कर रहा हूं मैं एक बार फिर से ब्लैंड कर रहा हूं ब्लैंड करने के बाद मैं अब टू भी पैंसल से शेड कर रहा हूं ना निक्तास तेरी सर्णाई सदा सदा बलगारे उच्चा दरवापे ना निक्ता जी मैं सोबा शुड़के आयाय। जाहां दरवापे ना नilt दा जाहां दरवापे ना निक्ता बोलो सत नाम सत नाम सत नाम दी यो दोने, हो निहां, हो स्रियाकार उच्चा दर्वा बेना निकदा मैं सोबा सुण के आया उच्चा दर्वा बेना निकदा सतनाम, सतनाम, सतनाम जी वाह गुर, वाह गुर, वाह गुर दी पूची अपार बेंत सुलामी कौण तेरे उच्चा दर्वा बेना निकदा पूच्चा दर्वा बेना निकदा पूच्चा दर्वा बेना निकदा अब एट वी पैंसल का यूज़ करके यह जो आइज में ब्लैक एरिया इसको शेड़ कर रहा हूं अब अब जो आइज में बहुत ध्यान से शेड़ करना होता है अब निक्चे वाले बाट में कर रहा हूं अब आई वरो में आई वरो में भी ध्यान से करने होता है अब मैं नोज में जो डार्क एरिया उसको शेड़ कर रहा हूं और अब जो आइज के थोड़ा निक्चे वाले पाट में डार्क एरिया उसको यहां आइज में डार्क शेड़ हो रहा है अब जो आएज अब जो बाट मुकद को आइज वश्यू परेत मुकद को आइज पाहन पारी उतारे जातर वापे नानिकता जातर वापे नानिकता नानिकतास तेरी सरनाई नानिकतास तेरी सरनाई मैं फ्रेंट इसको फिर से एक बार ब्लाइड कर रहा हूं और फ्रेंट्स ब्लैंड करने के बाद मैं मेकैनिकल एरेजर को यूज करके इसको इरेज करूंगा जहां जहां वाइट पार्ट है देखिए जहां नोज की साइड में और यहां आइस के निचे कर रहा हूं है और आप आइस के बीच अब मैं पैंसिल से एक पर फिर से कर रहा हूं हूं कि बाद उसके बाद जो मोईस्चर वाइट मोईस्चर उसको थोड़ा इस रेज कर रहा हूं पैंसिल इदर चलीगी जो गलती से दिखिए यह दिखिए मिल गलतब आइद और नव सकनाम जी रहा है कुर वा है कुर वा है खुल झी और टूल जी जो बिन से बाद ग्राद जनंगेरे कुर इद्य होचित में पैंगा पनाद हर्प आ झाओक ठा कुरर रहा हूं का७ा जोनगता जी मैं सोबा शुणके आया उच्चादर बापे ना निकदा सक नाव सक नाव सक नाव जी माय गुर्वाय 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 गुर्वी पशु परेत मुक्द को तारे पशु परेत मुक्द को तारे पाहन पारी उतारे उच्चादर बापे ना निकदा ना निकदास तेरी सरणाई सदा सदा बलगारे उच्चादर बापे ना निकदा सदा बलगारे उच्चादर बापे ना निकदा यही होता है बस रिफ्रेंस फोटो में ध्यान से देख के शेड करना होता है इससे हाइपर रेलिस्टिक भी बन जाता है हाइपर रेलिस्टिक वीडियो में आपको कभी दिखाऊंगा तो फ्रेंस अब तके लिए इतना ही टाइंक फोर बोचिंग